आज के फनकार नमस्ते दोस्तों आ गई हूँ मैं आपकी रेडियो सखी ममता सिंग लेकर आज के फनकार आज के फनकार में आज एक खनकती आवाज एक शीरी आवाज खिले खिले चहरों से आज घर है मेरा गुले गुले जा क्या कहना आए चेड़ें तान होटों पर आये मुस्कान होटों पर मुस्कान तो आई पर थी रखना भी हो जाए भी आपने थिरकने का इरादा किया और देखिये ढोल बजने लगा आज के फनकार में एक ऐसी गाईका जिनकी आवाज में है नाजुकी अधा और मस्ती वो है कविता कृष्णमोर्ती दीमे धीमे गाऊ धीमे गाऊ धीरे धीरे गाऊ खौले खौले गाऊ तेरे लेह ते आगाऊ मैं गाते जाओ चुझ चुझ पाये चन काऊ सुझ सुन कब से दोहराओं पिया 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 गुछन महके महके ये मन देहके देहके और तंग देहके देहके जो है बता पिया मन की जो हालत है ये तन की जो रंगत है ये तेरी दोस्तों कविता कृष्णमूर्थी के गायन का सफर आठ बरस की उम्र से ही शुरू हो गया था जब उन्होंने एक गायन प्रतियुगेता में प्रतम पुरसकार जीता था तभी उनकी आखों में गायका बनने का रेश्मी खौब तिरने लगा सन 1958 में नई दिल्ले में जन्मी कविता कृष्णमूर्थी के शुरूवाती तालीम घर में ही हुई बाद में उन्होंने शास्त्री संगीत की बाकायदा तालीम ली श्री बलराम पुरी से बाद में प्रतिमा भटाचारे ने कविता कृष्णमूर्थी को सुरूमा बासू से मिलवाया जिन्होंने आगे चलकर कविता कृष्णमूर्थी को रवीन्र संकीत सिखाया नौ बरस की उम्र में कविता को स्वर कोकिला लता मंगेशकर के सानिध्य में बंगला भाशा में एक गीत गाने का मौका मिला यही से उन्होंने पार्शुगायन का फैसला किया ओ नमर्शिवार तीन शब्द में रिष्टी थारी रिष्टी थारी तमार चोधा बरस की उम्र में कविता कृष्णमूर्थी मुंबई आ गई कविता कृष्णमूर्थी के गायन के शौक के पंक धीरे धीरे खुलने लगे और वे गायन के आस्मान में उड़ने के सपने देखने लगी कॉलेज की दिनों में कविता कृष्ण मूर्ती ने तरह तरह की संकीत प्रतियुगिता में हिस्सा लेना शुरू किया मुंबई के सेंट जेविर्स कॉलेज में उन्होंने सनातक किया उन्ही दिनों एक कारिक्रम में कविता का गाना मशूर गायक मन नाडे ने सुना वे बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने कविता को विज्यापनों में गाने का मौका दिया उन्होंने रेडियो के लिए कविता कृष्णमूर्टी से कई जिंगल्स गवाए सन 1976 के अंत में कविता कृष्णमूर्टी ने संगीत कार लक्ष्मी कांत प्यारेलाल के जरिये बॉलिवूड डेबू किया लक्ष्मी कांत प्यारेलाल से मिलने के बाद कविता कृष्णमूर्टी के एक अदम फिल्म संगीत की ओर बढ़ चले बतोर पार्शुगाई का सन 1980 में कविता कृष्णमूर्टी ने पहली बार गाया फिल्म थी मांग भरो सजना हलांकि बाद में ये गाना फिल्म से हटा दिया गया था काहे को प्यारी बिदे से लखी बाद बुल्मूरे काहे को प्यारी बिदे पाक भरा मैंने गुडियों का छोड़ा पाक भरा मैंने गुडियों का छोड़ा छोड़ा सहेनियों का साथ्रे लखी बाद मुरे सन 1985 फिल्म प्यार जुकता नहीं इस फिल्म ने कविता को खास पहचान दी इस फिल्म ने कविता के गायन के सफर को चमका दिया इसके बाद फिल्मे दुनिया में उनकी ये चवी बनी कि वे हर तरह के गाने गा सकती हैं ये कविता कृष्ण मूर्थी की आवास का जादू था जिसके जरीए वे शुताओं को सम्मोहित कर लेती हैं तुम से मिलकर ना जाने क्यों तुम से मिलकर ना जाने क्यों और भी कुछ याद आता है आज का अपना प्यार नहीं है जन्मों का ये नाता है ये नाता है नब्बे के दशक में फिल्म मिस्टर इंडिया के गाने ने कविता कृष्ण मूर्थी को गायन के आकाश में बड़ी उचाई दी उन्हें सुपर हिट सिंगर का दरजा मिल गया सुनी वही गाना जो कविता के लिए सबसे चमकीले सितारे की तरह चमका में हुआई कहती है मुझे तरह हवा हवाई हवा हवाई बिचली दी राने में हुआई कहती है मुझे हवा हवाई कविता क्रिष्ण मूर्ती को चार बार सर्वशेष्ठ पार्शु गाईका के फिल्म फियर अवाड से नवाजा गया सन 1995 में विदू विनो चोपडा की फिल्म 1942 अलव स्टोरी के लिए मिला सर्वशेष्ठ गाईका का फिल्म फियर पुरस्कार कर दो लिए महाँ कुः के से जिए वाँ कुः के सी क्यों नए लग गए है इस हर सी जगर मैंने पूछा तो मौली इस पजली पगर क्यार हुआ चुछ तुछ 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 प्यान हुआ चुप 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 सन 1996 में कविता कृष्णमूर्ति को याराना के लिए मिला सर्वर्शेष्ठ गाइका का Film Fair Award लाया परात लाया घुमना उठाने आया अपना बनाने आया ओ सन्नों ची पात लाया तारे की पात लाया पागल बनाने आया ओ मेरा पिया घर आया ओ रामजी मेरा पिया घर आया ओ रामजी मेरा पिया घर आया सन 1997 में खामोशी दे म्यूजिकल के लिए मिला सर्वशेष्ट गाइका का फिल्म फेर पुरसकार आज में उपर आसमा नीचे आज में आगे दमाना है पीछे आज मैं उपर, आसमा नीचे, आज मैं आगे, दमाना है पीछे, तर्मीन ओ खुदा, अब मैं क्या करूँ, चलू सीधी के उलती चलू कविता कृष्ण मूर्ती को सन 2003 में फिल्म देवदास के लिए सर्वशेष्ट गाइका का फिल्म फेर पुरसकार मिला श्रेया घोशाल के साथ उसके बाद सन 2005 में कविता कृष्ण मूर्ती को चौथे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पदमश्री से सम्मानित किया गया यह किसकी है आहट यह किसका है साया हुई दिल में दस्तक यहां कौन आया हम पे किसने हरा रंग डाना खशीन हमारे हमें कविता कृष्ण मूर्ती के पिता Education and Culture Affairs Ministry में कर्मचारी थे अपने देश की विविधता इतनी गजब की है दोस्तों अयर परिवार में जन्मी कविता कृष्ण मूर्ती ने सबसे पहले रवीन्र संगीत सीखा यहां से कविता कृष्ण मूर्ती के शक्सियत में विविधता आती गई जिन भाषाओं में उन्होंने भरपूर फिल्मे गीत गाये हैं वो हैं हिंदी, बांगला, तमिल, तेलगू, कन्नड, मल्यालम, भोजपुरी, उडिया, गुजराती, मराथी, असमिया, कॉंकडी मोटी तवर पर 16 भाषाओं में तकरीबन 25,000 गाने गाये हैं कविता कृष्ण मूर्ती ने कविता कृष्ण मूर्ती ने तमाम तरह के गाने गाये हैं जहां एक तरफ उनके कुछ गाने नाजुक और जजबाती हैं वहीं उन्होंने धूम मचाने वाले गाने भी गाये कविता कृष्ण मूर्ती की आवाज में अल्हड योती किसी मासूमिय जह लगती है मैया या शोदा ये तेरा गने या पन खट पे मेरी पकड़े है बैया संग मुझे करता है संग मेरे लड़ता है राम जी की एक पासे मैं बची राम जी की एक पासे उनकी आवास की लहर में आप जैसे बहते चले जाते हैं आई रहे आई रहे ले मैं आई हो तेरे तोड़ा रहे तोड़ा रहे हर बंधन को प्यार के लिए जान रहे जान रहे आज तुझ में समा जाओ मैं दिल रहे दिल थे तेरे सांसों में बस जाओ मैं जब वो मस्ती भरे गाने गाती हैं तो अनाय आसी आपके पैर ठिरकने लगते हैं ओ लाल दूपटे वाली तेरा नाम तो बता ओ काले कुर्टे वाली तेरा नाम तो बता नाम तो बता तेरा नाम तो बता ओ नाम के दीवाने तो काम तो बता काम तो बता तेरा काम तो बता कविता कृष्ण मूर्ती हिंदी सिनेमा के संगीत के उस दौर की आवाज हैं जब मेलोडी थी मिठास थी और गानों को आप साथ साथ गुन गुनाते थे आखों की खुस्ता खियाम आप हो ओ आखों की खुस्ता खियाम आप हो तिक तुक तुम्हे देखती है जो बात कहना चाहे जुआ तुमसे ये वो कहती है आखों की शर्मों हयाम आप हो तुम्हे देखते शुकती है कविता क्रिष्ण मूर्ती की आवाज की शास्त्रियता की एक जलक अलबेला सजन आयोरी मुराहत मरिशूख पायोरी अलबेला सजन आयोरी सन 1999 में कविता क्रिष्ण मूर्ती ने जाने माने वालिन वादक डॉक्टर एल सुब्रमन्यम से विवाह किया हेके सरा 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 जो भी हो तो हो हमें प्यार का हो आतरा पिर चाहे जो हो हेके सरा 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 जो भी हो तो हो हमें प्यार का हो आतरा पिर चाहे जो हो प्यार जिन्दगी प्यार हर खुशी प्यार जिसने पाया है वही दियर फूल जैसा खेला प्यार जिन्दगी प्यार हर खुशी प्यार जिसने पाया है वही दिल फूल जैसा खेला प्यार हलती है प्यार जोगा है प्यार खेल जिखाया है देखो फिर ना कर ना किला प्यार ही थड़करों की कहानी है प्यार है हसी दासदा प्यार अश्कों की नेका निशानी है प्यार में है जाने कहा प्यार की बात जिसने ना मानी है उसकी ना दोजानी है ना है आसमा उसके बाद कविता सुब्रमनिम के नाम से कविता जी के गायन का सफर आज भी जारी है उनके गानी का सफर जारी रहे यही शुपकामना विविद्भार्ती परिवार की ओर से 25 जन्वरी को कविता कृष्ण मूर्ती मनाती हैं अपना जन्दिन विविद्भार्ती परिवार की ओर से कविता कृष्ण मूर्ती को जन्दिन की धेर सारी बधाया इश्क बिना क्या जीना यारा इश्क बिना क्या परदा इश्क बिना क्या जीना यारा इश्क बिना क्या परिना इश्क बिना क्या यारा थागाए गच्चा बुर से मीठाश निमिने से धटाश वागाए पक्का थागाए गच्चा दोस्तो कविता क्रिष्णमूर्ती के गानों का संकलन इतना बड़ा है कि आधे गंटे के कारिक्रम में समेटना थोड़ा मुश्किल है तो आज बस इतना ही चलने से पहले आपको बता दे अलेख और स्वर आपकी रेडियो सकी ममता सिंका इसकारी क्रम के प्रस्तित करता रमेश गोखले तो अब हमें दीजे इजासत नमस्कार आज के फनकार